नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इन्फोर्मेशन सेंटर पर आज मैं आपको बताती हूं बजट 2021-22 में क्रशी के लिए की गई घोश्टाएं बित्य मंत्री ने कहा कि सरकार किसानों के कल्यान के लिए प्रतिबद्ध है सुनिश्चित कीमत उपलब्ध कराने के लिए MSP व्यवस्था में व्यापक बदलाव हुआ है जो सभी कमोडिटीज के लिए लागत की तुल्ला में कम से कम तेड़ गुना हो गया है खरीद एक निश्चित गती से निरंतर बढ़ रही है इसके परिणाम स्वरूप किसानों को भुकतान में भी बढ़ुत्री हुई है गैहु के मामले में 2013-14 में किसानों को कुल 23,874 करोड रुपे का भुकतान किया गया वर्स 2019-20 में 62,802 करोड रुपे का भुकतान किया गया और 2020-21 में इसमें और सुधार हुआ तथा किसानों को 75,060 करोड रुपे का भुकतान किया गया इससे लाभानवित होने वाले गेहूं किसानों की संख्या 2020-21 में बढ़कर 43.36 लाख हो गई जो 2019-20 में 35.57 लाख थी धान के लिए 2013-14 में 63.928 करोर रुपए का भुक्तान किया गया 2019-20 में यह ब्रद्धी 14930 करोर रुपए थी वर्स 2020-21 में यह और सुधरकर 1.72.752 करोर रुपए हो गई इससे लाभानवित होने वाले धान किसानों की संख्या 2020-21 में बढ़कर 1.54 करोर पर हो गई जो संख्या 2019-20 में 1.24 करोर थी इसी प्रकार कपास के किसानों की प्राप्तियों में तेजी से बढ़ोत्री हुई जो 2013-14 की 90 करोर रुपए से बढ़कर 25,974 करोर रुपए 27 जनवरी 2021 के इस्तर पर पहुँच गई इस साल की सुरुवात में माननी प्रधान मंत्री ने स्वामित्व योजना की पेशकस की थी इसके अंतरगत गाओं में संपत्ती के मालिकों को बड़ी संख्या में अधिकार दिये जा रहे हैं अभी तक 1241 गाओं के लगभक 1.80 लाग संपत्ती मालिकों को काड़ उपलब्द करा दिये गए हैं और बित्त मंत्री ने बित्त वर्ष 21 के दौरान इसके दाइरे में सभी राज्यों और संग शासित छेत्रों को सामिल किये जाने का प्रस्ताव किया है किसानों को परियाप्त कर्ज उपलब्ध कराने के लिए सरकार नहीं बित बर्स 22 में क्रची कर्ज का लक्ष बढ़ाकर 16.5 लाग करोर रुपे कर दिया है इसी प्रकार ग्रामेर अव सनरचना विकास कोष के लिए आवंटन 30,000 करोर रुपे से बढ़ाकर 40,000 करोर रुपे कर दिया है नावार्ड के अंतरगत 5,000 करोर रुपे के कोष के साथ बनाई सूख्ष्म सिचाई कोष को दोगुना कर दिया जाएगा क्रशी और सहायक उत्पादों में मूले समवर धनवा उनके निर्यात को प्रोचसाहन देने के लिए की गई एक एहम घोशना के तहट अब ओपरेशन ग्रीन योजना के दाइरे में अब 22 जल्दी सड़ने वाले उत्पाद शामिल हो जाएंगे बर्तमान में यह योजना टमाटर प्याज और आलू पर लागू है इनेम्स में लगभग 1.68 करोड किसान पंजीकरत हैं और इनके माध्यम से 1.14 लाग करोड रुपे का ब्यापार हुआ है पारदरशिता और प्रती इस परदा को ध्यान में रखते हुए इनेम को क्रसी बाजार में लाया गया है इनेम्स के साथ 1000 से जादा मंडियों को जोड़ा जा चुका है APMC को अपनी अवसन रचना सुबिदाएं बढ़ाने के लिए क्रशी अवसन रचना कोश उपलब्ध कराया जाएगा हमारे इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपको हमारे इस वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर जरूर बताएं और जो इस चैनल पर नए है वह हमारे चैनल इन्फोर्मेशन सेंटर को सब्सक्राइब कर ले आप हमारे वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करे धन्यवाद झाल देचा लेका लेशन सेंटर कर दो सब्सक्राइब कर दो अबूर्मेशन सेंटर कर दो इस चैनल इस चैनल पर उस्माद